सुल्तान मार्टी मीडिया साथ सोश्यासी चैनल ना जोड़ियां सारियां संकतानू जै पीरांदी आज दी वीडियो वी चैसीत वारनू अल्ला दे पाक नभी हजरत मुहम्मद साहिब उना दे एक सहाबी दा किसा दसांगे जिड़ा की साथी जिन्दगी नो बदल सकता है सानू बहुत कुछ सिखा सकता है सो हत जोड़ के बेंती ऐस वीडियो नो पूरा जरूर देखे ओ ते इस चैनल नो भी जरूर सबस्राइब करे ओ पीरांदी प्यारी सासंगत जी अल्ला दे पाक नभी अल्ला दे आकरी नभी कुल नभी यां दे सरदार हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल लाहुताला अल्याईब सलम अल्ला दे महबूब जिन्दा दरवार जिन्दा रोजा श्रीफ मदीने दे बीच बनेया होया है जिन्दी खातर अल्ला दरवार ने पूरी काइनात बनाई सी उन्दे सहाबी दा एक किसा है जो कि सानु पूरा सुनना चाहिदा है तां जो सानु जिन्दगी दे बीच बहुत कुछ समझे लगे कि सानु की करना चाहिदा है कितना करना चाहिदा है सो आओ आज दी कहानी बाल चल देया हजरते मुहम्मद साहब जी देख मुरीद होए सी जिना दा नाम सी हजरते सालबा जिना दी उमर सी 16 साल उस मुरीदा डूटी की हुंदी सी जो तो भी हजरते मुहम्मद साहब ने कोई भी काम कराना हुंदा कोई सोदा मंगाना हुंदा कोई किसे नू सनेहा लवाना हुंदा किसे नू बुला के लखे आउना हुंदा जा कोई भी कम कराना हुंदा ता हजरते मुहम्मा साहिब सालबा तो ही क्राया करदे सी एक दिन हजरते मुहम्मा साहिब जीने हजुरते सालबा नुँ एक काम पेजिया ओ कामकाने देले लग पा गद्धा देल लग जाना सी चार पmetros के एंट्वां दा काम सी ते हजुरते सालबा चले भी गए ओ कामकान जदो अज़ादेन भीत्तेया हजुरते सालबा ओ कामकार के बापस आ रहीenne सी बापस आओंदे उएक पिंड़ दे बिची लंगर लगे ता एक कारदे मुरो जदो लंगर लगे ता उसकारदे बार एक बातरूम सी हमाम सी जिदे बिची का औरत नहा रही सी अल्ला ताला दी ऐसी कुद्रत होई एक हवा दा चौंका आया ते जेड़ा उस बातरूम दे मुरे एक पड़दा लगा होया सी ओ हवा दे चौंके दे नाल उड़ गया जिद्धा ही पड़दा उड़ेया हजरते सालबा दी निगा उस नंगी औरत ते नहांदी होई औरत ते पैगे शैतान ने जोर कीता जदो हजरते सालबा ने दूसरी निगा चाके देखन दी कोशिश कारण लगे तड़ जमीर ने दस्तक देती कैसोचन लगे कि ऐ सालबा तू एक की का रहा है पहली नजर ताला ताला बलो माफया पर तू सो समझ के दूबारा उस नहांदी होई औरत नो देखन दी कोशिश कारण लगा है जमीर ने दस्तक दे दिती कि ऐ हराम है ज्यान हो गया हजरते सालबा सोचन लगे कि ऐ मैं किड़ा बड़ा पाप कारण लगा सी ऐ मेरे तो की हो गया मान दे बिच बहुत ही ज्यादा पश्तावा हो लग पया ते सोचन लगे कि हुण मैं अपने आका हजूर दे पास नहीं जा मांगा क्यूंकि मेरे जान तो पहला ही मेरा कारण मा उनना तक पहुंच गया होवेगा मेरी बही उनना तक पहुंच गई होवेगी मैं किद्धा उनना दे नाल नजरा मला मांगा किद्धा उनना ने सामने पेश हो मांगा मैं इना अखा दे नाल एक गैर आउरत नू देखना ते इना ही अखा दे नाल मैं हजूर नू किद्धा देखांगा बहुत ज़्यादा पश्तावा हो लग प्यामान देविच एही सोच के हजरते सालबा उत्थो चले गए जंगला पहाडा देविच चले गए उद्धर सारा दिन बीट गया हजरते सालबा बापस नहीं आए सब्धर प्यारे आका ओ दूसरे सालबा बापस नहीं आए ओ किते चले गए एक दिन गुजर गया दो दिन तेन दिन गुजर गए पर हजरते सालबा बापस नहीं आए ता मुहम्मद साब जी ने किहा कि जाओ साहबियों हजरते सालबा बापके लेके आओ ओ फलाने लाके देविच मेरा एक काम कारन गया सी काम अदे दिन दा सी पर हुन तक बापस नहीं आए या हड़ी हड़ी दो तिन हफ़ते गुजर गए मुहम्मद साब कैन लगे कि ओ इना चंगा लटका सी इना अमानदार सी समझधार सी ओ बपस क्यूं नहीं आया ता हजरते मुहम्मद साब ने हजरते फॉरुक का अते हजरते सलमान फार बापस उनननी डूटी लाई के हजरते सहाबानू लप스럽ल गे आओ सरकार दा हुकम लेके हजरते फारुक वाते हजरते सलमान फारसी उत्थो चले गए ते ओ लागे लागे दे पिंडाने बिच उन्हानू लबन लाग पै लबदे लबदे ओ पहाडाने बिच चले गए जो थोड़ी दूर गएता देखिया कि इक आदमी उत्थे बकरियां चरा है ता उन्हाने उसने उच्ची देणिया वाज देके कहा कि आए बकरियां चलाने वाले कि तु इते किसे 15-16 साले नौजवानू भी देखिया है उन्हाने ओदा पूरा पहरावा दसे आउमद य centrसे विद्दाना काद्दक आठेया इस दाना चेरा या ता उन्हानने पूछ कि अखित्त अपनी को सिखन दे नाड नौंदा है कि अ रोणा सुनकर। असी भी परिशान हो जानदे हैं। एक अलसुन करें हजरत स्लमान फार्सी कहन लगे कि युंदा कि समय है। ता ओ बक्रियां चानवाला कैन लगा कि ओदे आउनदा समा हो चुका है, बक्रियां चानवाला कैन लगा कि जदो हो रूंदा रूंदा निटाल हो जनदा है, ता फिर ओ इत्थे आके बक्री दा दुद पिंदा है, अपनी जिंदगी बचौन वास्ते नहीं ता ओ वे भी पिस चलेया जांदा है ते रूंदा ही रेंदा है ओ दूद पींदा भी रूंदा रेंदा है ते पहाडाने पिछे जाके भी रूंदा रेंदा है ओ तिन्ने ही उत्ये खड़ गए ते हजरत सल्मान फार्सी ते हजरत फार्क रजित आला हुआ नहाँ ओ एक पहारी दी ओड़े पिछे लुक गए ओ थोड़े समय बाद उना नू रोण दी अवाज आउन लगी ओ अवाज हॉडी हॉडी उच्छी हुंदी रही ते लगा तार रोण दी वाज आ रही सी थोड़े समय वाद सालबा रूंदा रूंदा उस चरबाहे दे को लांदा है ते आके एक दुद्दा प्याला फाड़के अपने मून नौन लगे उस दुद्दे प्याले दे बिच उस सहाबा दे हंजू डिग रहे या स्रीर बहुत ज़्यादा कमजोर हो चुकाया चाड़ी दिन गुजर गया चाज़ी दे नाल खाना भी नहीं खादाया चेरा भी फिला हो चुकाया स्रीर कम बरेहा है ते हज़रते सालबा दुद्द पीके जदो वापस जान लगे तब पहाड़ी दी ओड़ बिच लुके होए हज़रते सलमान फारसिया ते हज़रते फारुके आलम उन्हाने वाज मारी कि ऐ सालबा रुक जा एह वाज सुनके सालबा फिर रोल लाग पैते क कैन लगे मैंनु रोके हो ना मैंनु जान देओ मैं बड़ा जुल्म कर ले आए मैं बड़ा पाप कर ले आए मैं अपनी जानते बड़ा जुल्म कर लेया है तो दोने पुछन लगे कि सालबा तु कीता किया सालबा कैन लगे कि मैं इक प्राई और तनू नहांदे होए देख ये पाक नू दस देता होएगा की ताड़ा सालबा मुझरिम हो चुका है हजरते सालबा कैन लगे के मैंनू मेरे नभी दे कोड़ ना लेके जायो ता हजरते सल्मान फार्सी कैन लगे की सालबा तु कबर आना अल्ला ताला बड़ा रहीम करीम है ओन तेनू बक्ष दवेगा तेनू तेरे नभी ने बुलाया है चल तेनू तेरे नभी ने बुलाया है ऐसी तेनू लेना आया सालबा ने पजणदी कोशिच की ती ता हजरते सल्मान फार्सी जी ने उनू कुटके फड़ लेया हजरते सल्मान फार्सी कैन लगे के तेनु हजूर दे को जाना ही पवेगा ते ओ उनु लेके हजरते मुहम्मद साफ जी दे को लाए लेके समने पेश कीता सहाबा ने नजरा चुका न्या हुँ जाया ते हजरते मुहम्मद साफ जी दे समने पेश कीता ते सालबा कैन लगा के हजूर मैं अपनी जानते जुल्म कर बैठा हा मैं बहुत बड़ा पाप कर बैठा हा ऐ मेरे कमली वालिया मैं इना अख्ञांदे नाली के गैरा औरत नू देख चुका हा उधी गल सुनके हजरते मुहमसाब कैन लगे की ए सालबा एक नगा मेरे बल देखता सही पर हजरते सालबा दी अख्ञांदे बिचो लगा तारहंजू जा रहे या ते ओ कैन लगे या रसूल अल्ला मेरी एनी हिम्मत नहीं है कि मैं अख्ञा चुके थो अड़े वालू देख सका हजरते सालबा कैन लगे कि या रसूल अल्ला जिना निगादे नाल में प्राही आौरत न बेख्ञा है नहांदे होई उना निगादे नाल में थो लड़े पाक मुखव। लू नहीं देख सकता हा एक अलसुन के हजरते मुहमसाब कैन लगे कि ऐसाहबा मेरी गल सुन जे तू पाप कर ही लिया है ता आसी ओधी तौबा भी कर सकते है हजरते मुहम्मद साथ केंदे है कि जेकर आसी कोई गलती गुना कर भी लेने है ता आसी ओधी माफी भी मंग सकते है तौबा कर सकते है ता सहाबा कहाँ लगे कि या रसूल रा, मैंनु हुकम करो हजरते, मुहम्मद साफ कहनल लगे कि ऐस आलबा, तु अपणे अल्ла ताला टे की गुमार रखदाएं ता, सहाबा कहनल लगा कि या रसूल रा, मैं इनना जानदा हाública कि मेरा अल्ला आल ताला बड़ा रहीमिया बड़ा करीमिया, ओ कीते हुए गुनाहानु माफ कर दिन्दाए हजरते मुहमद साब कहन लगे, कि जदो असी सचे मांदे नाल तौबा कर देया अपने कीते हुए गुनाहाते पश्तावा कर देया ते दिलों असी माफी मंग देया ता अल्ला ताला एना रहीमिया, एना करीमिया क्यों साड़े बड़े तो बड़े गुनानु भी माफ कर दिन्दा है ता सालबा ने हजरते मुहमद साब जी दी बारगादे बिच खड़े होके अल्ला ताला दी बारगादे बीच दुआ किती, तौबा किती, माफी मंगी हजर्त मुहमद साव ने देख्या कि साल्बा बड़ा कमजोर हो चुकाया चाली दिन होगे कुछ ख़दा नहीं सिर्फ बकरी दे दुदते ही जिन्दा सी स्रीर बढ़ा कमजोर हो चुकाया ता, रसूल अल्ला ने साल्बा नुः कमारे की ए साल्बा आजा मेरी गोदे बेच थोड़ा आराम कर ला हजरते मुहमोद साहिब ने अल्ला दे पाक नभी ने साल्बा दा, सरा अपनी गोदे बर रखलेा ते अपने हथ मुवार्क दे नालो दे बाला ने बिच हथ फे रहेया सो कैन दा मतलब एए है कि जेकर अपा कोई गल्ती गुना भी कर लेया ता जेकर अपा उदी सचे दिलो तौवा कर देया अपा गल्ती मन देया अच्र मिंदाय अपनी गल्ती ते ता लात आला इना रहीमया करीमया क्योँ साटी हर किती गलती गुनानुं बख्ष दिनदा है बस दानु तौबा सचे मनो करनी पैंदिया ते इश्क करना है ता सच्चा करो अपने महभूब देनाल अपने पीरो मुर्शद देनाल सच्चा ते पाक इश्क करो तला तला हर गलती नो माफ कर देंदा है सो पीरा फकीरांदिया होर वीडियो देख ले इस चैनल नो जरूर सबस्क्राइब करें